लगबग 14,000 करोड उपे की बैंक घोटाले मामले में ब्रिटेन की एक अदालत ने हाली में फैसला दिया कि मामले के मुख्य आरोपी और हीरा व्यापारी निरो मोदी को हिंदुस्तान में प्रत्रपित कर देना चाहिए लेकिन सवाल खड़े हो रहे थे कि इस मामले के शडेंत्रकारी निरो मोदी के चाचा मेहूल चौक्सी का क्या जो की बड़े आराम से एंटिगा में रह रहा है इस मामले में बड़ी ख़़र आई है Antiguan Barbuda has attempted to withdraw or revoke the citizenship of Mehol Choksi however he has entered a suit in the high court of Antiguan Barbuda and it means that before we could possibly complete that revocation he would have an opportunity to appeal to our Court of Appeals and then of course to the Privy Council which is in London that entire process is likely to last around seven years therefore the likelihood that his citizenship of Antiguan Barbuda will be revoked is likely to end sometime in 2027 if my arithmetic calculations are good but it is not the case that at this time he could be returned to India because he has all the rights and privileges of any citizen of Antiguan Barbuda whether born here or through registration as a consequence it'll be many years before he is returned Lionel Hurst here साल 2027 के पहले Mehol Choksi का हिंदूस्तान वापिस आपाना काफी मुश्किल होगा ऐसे में देखना होगा क्या भारत सरकार या भारत की जाचिजन्सियां कोई एक रास्ता निकालती हैं जिससे कि Mehol Choksi को हिंदूस्तान में जल्दी वापिस लाया जाया है हिंदूस्तान का अच्छा नागरिक है उसके खिलाफ में हिंदूस्तान की किसी वे अदालत में कोई भी आपराधिक मामला नहीं दर्जिशन चल रहा है और इसी रिपोर्ट के बिनाबर उसने एंटिगा में पैसों का इन्वेस्टमेंट दे कर एक नागरिकता हासिल कर ली और वहां का नागरिक बन गया पूरा का पूरा मामला सामने आया तो भारत की जांचे जैंसियां CBI और ED उन्हों ने उसके खिलाफ में इंटरपोल के जरिए रेट कॉर्णर नोटिस इशू करवा दिया अब भी वहां की कोट में मामला दायर कर दिया और अभी भी वहां मामला चल रहा है इसके अलावा भारत सरकार ने भी एंटिगा के उपर जबरदस दबाव बनाया है जिसके बाद में कोशिश की गई कि मिहुल चौकसी को जल्दी हिंदुस्तान वापिस लाय जा लेकिन उस तरकारी खुद मिहुल चोकसी है जो की एक दश्कों पुराना हीरा व्यापारी है और उसी का दिमाग था कि किस तरीके से पंजाब नैशनल बैंक में 14,000 करोड़ोपे से जादा का चूना लगाया जा सकता है इसके लाव भी मिहुल चोकसी के खिलाफ में कई मामले हिंदुस्त क्योंकि सब को कोई इनसाफ की मांग कर रहा है सब को चाहिए कि जल्दी से जल्दी मिहुल चोकसी वापस आए और उसके खिलाफ में ने जो पैत्रा खेला कहीं न गहीं उसमें ये लग रहा है कि मिहुल चोकसी को समय तो जरूर मिल गया है लेकिन क्या इस समय के जर्ये दुनिया तक की एक्स्क्लूजिव रिपोर्ट के लिए मुनिश पांडे